हेलो एवरीवन, wrist watches में देखिए, सबसे पहले तो मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगा। माना कि आज आजकल लोग wrist Watches कम पहनते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये जो इश्यूज़ हैं, ये जो ऑब्स्ट्रक्शंस आते हैं लाइफ में, उनको फेस नहीं करने पड़ते हैं। एक्चुअल में ये जो हम वॉचेस पहनते हैं या watch का analysis करते हैं या कौन सी watch पॉजिटिव्स देती है, कौन सी watch नेगेटिव देती है, ये watch की वजह से नहीं होता है हमारी लाइफ में। watch तो वो एक मैप है, वो एक्सरे है, जिसे कह सकते हैं एक्सरे, जो कि इंटरनल जो हमारा माइंड पैटर्न है, जो हमारा माइंड का स्ट्रक्चर, मतलब जो भी हमारे माइंड में है, जो हम अपने एक पिक्चर बना के चलते हैं अपनी लाइफ में, कि अपनी पर्सनालिटी की, अपनी लाइफ की, या अपने लाइफ में होने वाले इंसिडेंट्स की, तो ये एक तरह से वो उन चीज़ों को सामने लेकर आ जाता है। तो ये बहुत बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग है कि अगर हम watch ही नहीं पहनेंगे तो क्या हम watch पहनते ही नहीं, बात ही ख़त्म। नहीं, ऐसा नहीं है। एक्चुअल में watch ना पहनने से क्या होता है, जो होना है वही होना है। It means जो माइंड हमारा जिस तरह से काम कर रहा है, पैटर्न जो हमारी जो डेस्टिनी है, हमारा जो लाइफ, जो भी हमारा लाइफ में जो चल रहा है, जो इंसिडेंट्स हो रहे हैं, वो तो उसी हिसाब से होंगे, वो कहीं रुक नहीं जाएंगे। जो इश्यूज फेस करने पड़ रहे हैं वो उसी हिसाब से करने पड़ेंगे, लेकिन वो चीज़ें हमारे सामने नहीं आएंगी, हमें पता नहीं चलेगा। देखिए, बिल्कुल ये इस तरह से है, मान लीजिए एक, एक इंसान है, उसकी लाइफ में ups and downs, ups and downs सभी के आते हैं, आते हैं, आ रहे हैं, ठीक है। अब वो उन चीज़ों को जानता नहीं है, अननोन है, मीन्स वो चीज़ें उससे अननोन है कि उसे नहीं पता कि ऐसा क्यों हो रहा है उसकी लाइफ में, क्या रीज़न है उसके पीछे। तो ये जो चीज़ है, कई बार ये चीज़ जब इंसान की जो horoscope है, kundali है, उसका जब analysis करते हैं तो पता चल जाता है कि ये जो इंसान है वो उसका जो नेचर है, पर्सनैलिटी है, इस तरह की होगी या उस तरह की होगी, जैसी भी होगी, और इस इंसान के जीवन में इस तरह की घटनाएं या इस तरह के इंसिडेंट्स आएंगे। तो ये जब चीज़ें इंसान को पता चल जाती है तो वो उसके लिए अलर्ट हो जाता है पहले से ही, वो अपने आप को जान पाता है कि अच्छा चेंज कुछ नहीं हुआ है। जब तक वो horoscope या kundali, astrology में horoscope या kundali का जब तक analysis नहीं कर रहा था, उसको पता भी नहीं था कि लाइफ में क्या होना है, क्या नहीं होना है, क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, क्या नहीं है, बस वो चलता जा रहा था। लेकिन ऐसा नहीं है कि वो देखेगा नहीं तो वो चीज़ें उसके साथ घटेंगी नहीं, या, या कुछ, या उसके साथ कोई ऐसा इंसिडेंट नहीं होगा, अप्स एंड डाउन्स नहीं आएंगे, या उसकी जो पर्सनैलिटी है वो बिल्कुल प्रॉपर वे में वो एक कॉन्फिडेंट पर्सन होगा, ऐसा नहीं है।
एक्चुअल में अगर कोई इंसान लो सेल्फ एस्टीम फील करता है या काफ़ी अच्छा कॉन्फिडेंस है उसके अंदर, ये जो चीज़ें हैं, कई बार ये चीज़ें निकल के सामने आती हैं जब हम उस इंसान का जो kundali है, horoscope है, उसको analysis करते हैं, पता चलता है कि ये किस तरह की पर्सनैलिटी है, इस जिसकी भी ये, जिसका भी ये horoscope है, उसकी kundali है, किस टाइप की वो पर्सनैलिटी है उस इंसान की, क्या बिहेवियर है, क्या नेचर है उसका, कैसे रिएक्ट करेगा अपने जो लाइफ में होने वाले जो इंसिडेंट्स हैं उसको कैसे रिएक्ट करेगा। तो जब ये चीज़ें हमें पता चलने लगती हैं तो हम अलर्ट हो जाते हैं, हम वो स्टेप्स उठाने लगते हैं जो हमारे लिए सही हैं, क्योंकि हम अब जान गए हैं कि हमारा जो पैटर्न है वो किस तरह से काम कर रहा है, हमारी जो लाइफ है किस रास्ते से चलने वाली है और कहाँ कहाँ हमें बच के चलना है, कहाँ कहाँ हमें संभल के चलना है, ये हमें बस पता चल जाता है। सेम उसी तरह से एक wrist Watch में ना पहनने से कुछ नहीं होता है। ना पहनने से क्या होगा, होना वही है जो लाइफ में जैसे होता है सबके साथ, इंसिडेंट्स आते हैं, अप्स एंड डाउन्स आते हैं, इंसान का नेचर बिहेवियर होता है, कहीं उसका फेवर कर रहा होता है, उसका डेस्टिनी उसकी फेवर कर रही होती है, कहीं नहीं कर रही होती है, कहीं कुछ भी घटनाएँ घट रही होती हैं, ठीक है, उसके लाइफ में जो भी सुख दुख कुछ भी आता है। लेकिन जब हम ये watch पहनना स्टार्ट कर देते हैं, एक तो ये है कि हमें अपनी watch analysis करने से ये पता चल जाता है कि नेगेटिव कहाँ आ रहा है, कमी कहाँ है, यानी कि सबकॉन्शियसली जो हमने watch सेलेक्ट कर ली है अपने लिए, जो हम पहन रहे हैं, तो उससे पता चल जाता है अच्छा हमने इस watch को सबकॉन्शियसली सेलेक्ट किया था, ये हमारी चॉइस थी, ये हमारी पसंद थी, इसको हमने अपने लाइफ में अट्रैक्ट किया था। जब अट्रैक्ट किया था तो कहते हैं इंसान जो है अब उन्हीं इंसिडेंट्स को, उन्हीं चीज़ों को, उन्हीं रिश्तों को अपनी लाइफ पे लेकर आता है जो उसकी डेस्टिनी में होते हैं, जो उसका लिखा होता है प्रारब्ध में। तो प्रारब्ध क्या है? देखिए, प्रारब्ध तो ये है कि पूर्व जन्म में किए हुए जो कर्म हैं उसका अच्छा या बुरा फल, उसे प्रारब्ध कहते हैं। वो इस जन्म में नहीं तो अगले जन्म में कहीं ना कहीं तो मिलता ही है। तो जो डेस्टिनी में हमें मिल जाता है वो चीज़ें watch analysis करने से सामने आ जाती है कि हाँ, यहाँ रिलेशनशिप इश्यूज हो सकते हैं, यहाँ फाइनेंशियल इश्यूज हो सकते हैं, यहाँ बिजनेस में लॉसेज हो सकते हैं, प्रॉफिट हो सकता है, इंसान की जो पर्सनैलिटी है वो कितनी, कितना इंसान कॉन्फिडेंट होगा, कितना वो आ, सेल, लो सेल्फ एस्टीम फील करेगा, ये कुछ भी है। ये बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं, एजुकेशन कैसी होगी, हेल्थ कैसी होगी, बहुत सी चीज़ें।
तो वो चीज़ें जब सामने आ जाती हैं तो इंसान को ये ये पता चल जाता है कि अब उसको कौन सा रास्ता चूज़ करना है, कहाँ कमी आ रही है कि मैं अलर्ट हो जाऊँ, संभल के चलूँ, मुझे ये करना है, ये नहीं करना है। और watch को चेंज करके जो उसने सबकॉन्शियसली watch सेलेक्ट की थी, अब वो क्या करेगा, पूरे ध्यान से कि उसे क्या लाइफ में चाहिए, क्या नहीं चाहिए, किस तरह के नंबर्स होने चाहिए, डायल कैसा होना चाहिए, कलर कैसा होना चाहिए, क्या फीचर्स होने चाहिए, क्या पैटर्न होना चाहिए जो wrist Watch का। तो बड़ी कॉन्शियसली हर चीज़, एक एक चीज़, बहुत एक छोटी से छोटी चीज़ भी मायने रखती है wrist Watch में, छोटी से छोटी चीज़ भी। यहाँ तक कि जो आ, उसका जो स्ट्रैप होता है, जो चेन होती है wrist Watch की, उसके जो लिंक्स होते हैं वो भी मायने रखते हैं। जब इंसान वो छोटी से छोटी चीज़ भी तरीके से जो उसके लिए सही है वो जब पहनना स्टार्ट कर देगा तो ये क्या होता है, इट मीन्स उसने अपना जो wrist Watch है अब उस ऐसी wrist Watch को अट्रैक्ट कर लिया अपनी लाइफ में जो अब उसको सही ट्रैक पर चलाएगी। ये धीरे धीरे होगा, ग्रेजुअली होगा, जो माइंड पैटर्न है वो चेंज होगा धीरे धीरे। ये लॉ ऑफ अट्रैक्शन इसमें काम करता है। देखिए जो watch है इसमें numerology, astrology सभी काम करते हैं, लॉ ऑफ अट्रैक्शन भी काम करता है। तो ये चेंजेस आएंगे इंसान के माइंड पैटर्न में, चेंजेस आएंगे। जब माइंड पैटर्न में चेंजेस आएंगे तो उसके एक्शन में चेंजेस आएंगे, एक्शन में चेंजेस आएंगे तो जो रिएक्शन करेगा उसके रिजल्ट्स में चेंजेस आएंगे, और जो रिजल्ट्स वो जो चाहता है अपनी लाइफ से, सेम सेम वो रिजल्ट उसको मिलेगा, तो इंसान हैप्पी, और क्या चाहिए। तो इस तरह से काम करती है wrist watch analysis. Wrist watch किस तरह से हम एक पर्टिकुलर wrist Watch जो हमें लाइफ में चाहिए उसको हम पहन के धीरे धीरे ग्रेजुअली कैसे चेंजेस ला सकते हैं, इस तरह से काम करता है। तो wrist Watch तो हमें बिल्कुल पहननी चाहिए। ये कमिटमेंट को शो करता है अपने वर्क के प्रति, अपने प्रोफेशन के प्रति, अपनी रिलेशनशिप के प्रति, अपनी हेल्थ के प्रति कमिटमेंट को शो करता है। और जो पैटर्न, जो डिज़ाइन, जो फीचर्स उसमें wrist Watch में होते हैं, कहीं ना कहीं हमारे माइंड पैटर्न पे इफेक्ट डालते हैं। और जब माइंड पे इफेक्ट डालते हैं तो सारा काम तो दिमाग से ही होता है। सबसे पहले हमारा दिमाग काम करता है, उसके बाद ही एक्शन होते हैं, उसके बाद ही इंसान एक्शन लेता है। जब एक्शंस लेता है तो each and every action has equal and opposite reaction. Actions अच्छे होंगे तो उसके जो रिएक्शंस हैं, उसका जो जो रिजल्ट निकलेगा वो भी अच्छा होगा। तो इस तरह से काम करती है wrist Watch. तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।